बहुत समय पहले की बात है, एक बूरी अम्मा थी, बिल्कुल अकेली, उसका अपना कोई ना था, घर का कामकाज उसे खुद ही करना पड़ता, सुबह उठकर उए से पानी दाना, खाना बनाना आद, उसके साथ एक परिशानी थी, वे रोज सुबह उठकर जब घर में लगाती, तब तक तो सब ठीक ही रहता, पर जैसे ही, वे आंगन में जाती, और जाडू लगाने के लिए जुकती, तभी आसमान आकर उसकी कमर से टकराता, अम्मा उसे घूर कर देखती, तो वे थोड़ा हट जाता, फिर वे जैसे ही दुबारा जुकती, आसमान फिर अपन आसमान उसे तंग करे एक दिन कुएं पर पानी बढ़ने को लेकर अम्मा का किसी और से जगड़ा हो गया अम्मा जरा गुस्से में थी वह जाडू उठाकर आंगन में गई और जैसे ही जुकी आसमान ने अपनी आदत के अनुसार उसे फिर शेड़ा अम्मा ने आव देखा नताव और कसकर एक ज़ाड़ू आसमान को दे मारी आसमान जट हट गया पर वे भी अपनी आदत से मजबूर था दूसरी बार फिर अम्मा को जुकते ही तक्कर मावने लगा अम्मा ने फिर पूरी ताकत से उस परवार किया आसमान को शरार्थ सुजी इस बार उसने ज़ाड़ू पकड़ ली उदर अम्मा भी ज़ाड़ू पकड़े थी रस्ता कशी शुरू हो गई ज़ाड़ू का उपर वाला हिस्सा आसमान पकड़े हुए था तो नीचे वाला अम्मा दोनों छोड़ने को त्यार नहीं थे अम्मा चिल्लाई छोड मेरा ज़ाड़ू मेरे पास एक यही ज़ाड़ू है तब भी आसमान ने नहीं शोड़ा बुड़ी अम्मा कब तक रस्ता कशी करती थक रही आसमान ने ज़ाड़ू खींचना नहीं शोड़ा अब वै ज़ाड़ू के साथ उपर उठने लगा उसके स पाद साथ जाडू पकड़े हुए अम्मा भी उपर जाने लगी वे चिलाई मुझे नीचे शोड़ दे आसमान ने कहा अम्मा अब मैं तुम्हें नहीं शोड़ूंगा ले चलूंगा उपर वहीं जाडू लगाना अम्मा अब जाडू नहीं शोड़ सकती थी क्यूंकि वह बह आसमान को फिर शरार्त सूजी उसने सोचा अम्मा तो चांद पर चड़ गई है यदि चांद उसकी मदद करेगा तो मैं हार जाओंगा इसे यहीं रहने दूँ ऐसा सोचकर उसने जाडू शोड़ दिया अम्मा जाडू सहत चांद पर रह गई वह इतनी ठक गई थी कि जाड जाडू पकड़े पकड़े ही चांद पर बैठ गई आसमान ऊपर चला गया उस दिन से आज तक बुड़ी अम्मा जाडू पकड़े चांद पर ही बैठी है